अब यह करा है कि आपको बताना है कि मार्ग प्राइस क्या होगा तो देखिए यह स्टेट मेरे जिमाग में तुरंत आ रहा है कि 84% जो होगा इसका यह 3024 होगा अब मुझे काल्कुलेट कर लेना है बस कि यहां से 100% क्या आजाएगा वही इसका आंसर होने वाला है क्योंकि यह आपर मार्ग प्राइस ही पूछी जा रही हमसे ठीक है तो 100% अब निकालने की कोशिश करते हैं यहां से डिविजन करना पड़ेगा मुझे तो यह 84 x 3 में जाओंगा तो यह मुझे देगा 2520 प्लस I need 504 more 504 जो है वो है 84 अगर यह वैलू आप धान से देख रहों कि यह वैल 36 टाइम जाएगा यहां पर 3600 आपका अंसर हो जाएगा अब मैं आपको यह समझाता हूं कि यह चीज मैंने क्यों लिखी 84 यह आपको समझना है देखो 20% का डिसकाउंट आपने MRP पर दिया तो 20% का डिसकाउंट देने के पास आपके बास बचेगा 80% of MRP पर यह आपका जो इस पे 5% का टाइक्स लगा दो ठीक है तो 5% अगर 80% का निकालते हो आप 80% का जो 10% होता है न वो 8% होता है 5% उसका भी आधा हो गया यहां 4% हो गया यहां 5% लिग रहा हूं यहां 4 तो 5% on the base of 80% is nothing but 4% तो 4% यहां जोड़ा तो आपने 84% में लगा तो यह विद्ट टैक्स जो है न यह फाइनल प्राइस है यह दिया हुआ था प्राइस प्राइस प्रट्ट आफ्ट्ट आफ्टेंग 20% डिसकाउंट इस विच इंक्लूदिं यह इंक्लूदिंग टैक्स ता इसलिए 84% आपका इसके बराबर हुआ अब आगी calculation तो आप समझ लो डिविजन करना डिविजन कर लो option चेक करना option चेक कर लो जो भी करना कर लो पर मेरे लिए डिविजन टफ नहीं है क्योंकि mentally यह वाला डिविजन मेरे लिए क्या सिंपल ए तो बहुत असानी से हो सकता था थोड़ा सा calculation बहुतर हो confusion आपने जाने क्यों पाल लेते हो स्टेटिंग कितना हसान आपको पता है रियल लाइफ से क्यों नहीं रिलेट करते हो टैक्स कहां लगता है टैक्स लगता है जो आपकी final value आती है discount MRP होता है MRP में आपको discount मिलता है इसके उपर tax लगता है जो final आपकी value होती है उसके tax लगता है